Welcome to online study best plus. मैं हूं अमित शुक्ला। आपको हो आपको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आशा करता हूं आप स्वस्थ होंगे और अपने परिवार के साथ होली को एंजॉय कर रहे होंगे। आज का जो वीडियो है वो इंडियन इंडियन economy के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं, हम लोग चैप्टर वाइज पढ़ें। उसके पहले हमें बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए कि वो जो बार बार यूज़ होनी, अगर हम उन टर्म्स को नहीं जानेंगे तो फिर वो चीज़ें हमें बोरिंग लगने लगेंगी और हमारी जो क्लैरिटी है वो उतनी अच्छी नहीं रह जाएगी, right. So let's come to the point. पहला पॉइंट जो बहुत यूज़ होगा दैट इज़ लिक्विडिटी या तरलता। देखो क्या होता है लिक्विडिटी। लिक्विडिटी को हम लोग तरलता कहते हैं। तो आप ये देखते हो कि तरल जो गुण जो तरल पदार्थ होता है उसका नेचर क्या होता है कि उसका वॉल्यूम यानी आयतन तो उसका आ, मतलब निश्चित होता है, लेकिन उसका शेप यानी आकृति अनिश्चित होती है। जिस भी बर्तन में आप उसे डालोगे वो उसी का शेप ले लेता है। इसी तरह करें मनी का ऐसा रूप जो ईजिली किसी भी रूप में कि किसी भी वस्तु या सेवा के रूप में बदल जाए, उसी गुण को कहेंगे तरलता। जैसे आपके पास दस रुपये का नोट है, बीस रुपए का नोट है और आप चाहो तो उसके दो मार्कर ले सकते हो, राइट। तो देखो क्या हुआ, वैल्यू तो बीस रुपए ही है, लेकिन जब आप मार्कर वाले को दोगे तो मार्कर में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आपके पास बीस रुपया है, आप दस दस रुपए वाले दो दूध ले सकते हैं तो दूध के पैकेट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जो भी आप लेना चाहें तो करेंसी का ऐसा फॉर्म जो ईजिली किसी भी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए उसी नेचर को कहते हैं क्या, लिक्विडिटी या तरलता। क्यों तरलता कहते हैं, इसके पीछे का अर्थ समझ गए होंगे, क्योंकि ये गुण किसका होता है, तरल का होता है कि वो जिस भी बर्तन में डाला जाता है उसका रूप ले लेता है। तो हमारे जो बैंक नोट और करेंसी हैं इन्हें मोस्ट लिक्विड फॉर्म या सबसे तरल मुद्रा के रूप कहा जाता है। अमूमन क्या होता है, जब इन्फ्लेशन होता है तो मार्केट में जो मनी का फ्लो है वो बढ़ जाता है। तो मनी का फ्लो बढ़ जाता है, इसका मतलब क्या है कि जो बैंक नोट्स हैं या करेंसी जो कॉइन्स हैं वो मार्केट में ज़्यादा हो गए हैं। तो मनी का फ्लो ज़्यादा होने का अर्थ होगा लिक्विडिटी या तरलता ज़्यादा हो गई है, जो कि अमूमन इन्फ्लेशनरी कंडीशन में होता है। तो अगर इसे कंट्रोल करना होगा तो हम लोग जब इन्फ्लेशन पढ़ेंगे तो वहाँ डिटेल से जानेंगे। अभी इतना समझ लें कि ये जो मनी का फ्लो है यानी लिक्विडिटी है, इसे जो सरप्लस लिक्विडिटी है इसे एब्जॉर्ब करना ही इन्फ्लेशन का कंट्रोल करने का तरीका होगा। वो कैसे हो सकता है, सरकार अपने स्तर पे क्या कर सकती है, डायरेक्ट टैक्स में वृद्धि कर दे। जब आपसे ज़्यादा पैसा टैक्स के रूप में ले लिया जाएगा तो खरीदने के लिए आपके पास कम पैसा बचेगा, तो मार्केट में मनी का फ्लो भी कहीं ना कहीं कंट्रोल हो जाएगा। दूसरा, सरकार क्या कर सकती है, सरकार ये कर सकती है कि जो पब्लिक एक्सपेंडिचर उसे कम कर दे। सरकार जो व्यय करती है, सरकारी व्यय या सार्वजनिक व्यय, उसमें कमी कर दे। तो अगर सरकार सार्वजनिक व्यय में कमी करेगी, जैसे ज़्यादा अभी हाईवे मत बनाओ, ज़्यादा कंस्ट्रक्शन मत करो, ज़्यादा मनरेगा पे अभी काम मत करो। कुछ भी सरकार ऐसा करे कि सरकार के द्वारा होने वाला व्यय अगर कम हो जाए तो मार्केट में कम पैसा पहुंचेगा, यानी कि लिक्विडिटी कम हो जाएगी, मनी का फ्लो कम हो जाएगा और मनी का फ्लो कम होना कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर देगा। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि सरकार इनडायरेक्ट टैक्स में कमी कर दे, है ना, जो अप्रत्यक्ष कर उनमें कमी कर दे, क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या करते हैं, किसी वस्तु या सेवा का प्राइस बढ़ा देते हैं। जैसे कोई सामान सौ रुपये का है, अठारह परसेंट जी एस टी लगेगा तो हो जाएगा एक सौ अठारह रुपया का। और अगर कोई सामान <clears throat> जो है वो सौ रुपये का है, उसमें जीएसटी लगेगा बारह परसेंट तो एक सौ बारह का हो जाएगा। तो सरकार अपने स्तर पे क्या कर सकती है, डायरेक्ट टैक्स यानी कि जैसे इनकम टैक्स है और कारपोरेट टैक्स है, इनको बढ़ा दे और इनडायरेक्ट टैक्स जैसे आपका एक्साइज ड्यूटी हो गया, जीएसटी हो गया, वैट हो गया, इन्हें घटा दे। तो सरकार तीन तरीके कर सकती है। क्या? डायरेक्ट टैक्स बढ़ाकर आपके खरीदने की क्षमता को कम कर देगी ताकि आप मार्केट में कम से कम पैसा ले जाएं। दूसरा, सरकार इनडायरेक्ट टैक्स में कमी कर सकती है जिससे वस्तु या सेवाओं के मूल्य कम हो जाए। तीसरा, सरकार पब्लिक एक्सपेंडिचर यानी सार्वजनिक व्यय में कमी कर सकती है। आरबीआई अपने स्तर पे क्या कर सकता है, आरबीआई जिन रेट पे कॉमर्शियल बैंक्स को पैसा देता है उस रेट को क्या कर दे, बढ़ा दे। तो जब बैंक वालों को आरबीआई से पैसा महंगा मिलेगा तो जाहिर सी बात है वो अपने प्रॉफिट को मेंटेन करने के लिए अपने लेंडिंग रेट या इंटरेस्ट रेट बढ़ा देंगे। जैसे रेपो रेट अगर महंगा ज़्यादा हो जाएगा, रेपो रेट वो रेट होता है जिस पर कॉमर्शियल बैंक शॉर्ट टर्म के लिए आरबीआई से मनी बारो करते हैं। अब अगर वही महंगा हो जाएगा तो होगा क्या कि बैंक को ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है आरबीआई से पैसा लेने के लिए, तो जाहिर सी बात है वो अपने इस प्रॉफिट को मेंटेन करने के लिए हमें जिस दर पे पैसा उधार देते हैं उसे हम लोग उधारी दर या ब्याज दर या लेंडिंग रेट या इंटरेस्ट रेट कहते हैं। वो इंटरेस्ट रेट उन्हें बढ़ाना पड़ेगा। जब वो अपना लेंडिंग रेट या इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे तो जाहिर सी बात है कम लोग लोन के लिए अप्लाई करेंगे। जब कम लोग लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो इन्वेस्टमेंट भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जब इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगा तो मार्केट में मनी की सप्लाई भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, यानी कि लिक्विडिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और मनी की सप्लाई या लिक्विडिटी कम होना ही इन्फ्लेशन कंट्रोल है। तो ये हमने देख लिया लिक्विडिटी कहाँ कहाँ कैसे यूज होनी है, राइट। दूसरा दूसरा जो हम लोग आज कुछ कर्व पढ़ लेते हैं, इसमें एक कर्व है आपका phillips curve. Phillips curve, Phillips वक्र बोलते हैं इसे, ठीक है, फिलिप्स वक्र। ये वक्र देखो क्या कहता है कि इन्फ्लेशन में सब कुछ बुरा बुरा ही नहीं होता, इन्फ्लेशन के कुछ पॉजिटिव साइड भी होते हैं, पॉजिटिव एस्पेक्ट भी होते हैं। जैसे ये कर्व कहता है कि अगर हम लोग एक्स एक्सिस पे रखते हैं अनएम्प्लॉयमेंट को, बेरोजगारी को, बेरोजगारी हमने एक्स एस एक्सिस पे रखी और वाई एक्सिस पे रख देते हैं हम इन्फ्लेशन को, इन्फ्लेशन यानी महंगाई, मुद्रास्फीति, ठीक है। अब एक इस ग्राफ को अगर हम लोग देखें ये पॉइंट हमारा ए हो गया, ये पॉइंट हमारा बी हो गया और ये पॉइंट हमारा सी हो गया। समझे? देखिए पॉइंट ए पर आप क्या देख रहे हैं, जब इन्फ्लेशन रेट चार परसेंट है तो बेरोजगारी की दर कितनी है, आठ परसेंट, यानी कम महँगाई है तो यहाँ पे लोगों को, तो अगर महँगाई कम होगी, राइट, तो अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होगा। फिर महँगाई बढ़ के छः परसेंट हुई तो बेरोजगारी घट के कितनी हो गई, छः परसेंट। जब महँगाई बढ़ के आठ परसेंट हो गई तो देखिए बेरोजगारी घट के कितनी आ गई, चार परसेंट। इसका मतलब क्या है कि phillips_curve ये कहता है कि जैसे जैसे इन्फ्लेशन बढ़ेगी अनएम्प्लॉयमेंट कम हो जाएगा, यानी महँगाई और बेरोजगारी में इनडायरेक्ट रिलेशन होता है या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं वो दोनों, राइट। ऐसा क्यों होता है इसका लॉजिक भी समझ लें। phillips_curve क्या कहता है, किसके बीच में संबंध बताता है, बेरोजगारी और महँगाई के बीच। कैसा संबंध होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल? उल्टा संबंध होता है तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, राइट। अब इसका लॉजिक भी समझ लें। लॉजिक ये कहता है कि जब इन्फ्लेशन होगा इसका मतलब गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइस ज़्यादा हैं तो जो उनको प्रोड्यूस करने वाला उसे प्रॉफिट हो रहा है। जैसे कोई सामान आज तक अभी तक सौ रुपये का मिल रहा था, बाद में वो एक सौ बीस रुपये का मिलेगा, तो जाहिर सी बात है दुकान वाले को फ़ायदा होगा। दुकान वाला इस अपने लाभ को बढ़ाने के लिए और ज़्यादा प्रोडक्शन करना चाहेगा। तो ध्यान रखना है कि जब इन्फ्लेशन होगा तो क्या होगा, इन्फ्लेशन होने पे जो प्रोड्यूसर का प्रॉफिट है वो बढ़ जाएगा, जो प्रोड्यूसर का प्रॉफिट है वो बढ़ जाएगा। अब वो अपने प्रॉफिट को मेंटेन करने या और ज़्यादा करने के लिए उसे क्या करना पड़ेगा, उसे अपना प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा, उसे अपना जो प्रोडक्शन है वो बढ़ाना पड़ेगा। जब वो प्रोडक्शन बढ़ाना चाहेगा तो उसे ज़रूरत होगी किसकी, उसको ज़रूरत होगी रॉ मटेरियल की और उसको ज़रूरत होगी लेबर की। यहाँ पे डिमांड क्रिएट होगी किसकी, कच्चे माल की और मजदूरों की। तो जिनका कच्चा माल बिकेगा उनके यहाँ भी जॉब्स क्रिएट होंगी और जिनसे काम करवाया जाएगा उनको भी जॉब्स मिलेंगी। इसका मतलब है कि इससे क्या होगा, जॉब्स क्रिएशन होगा, रोजगार का सृजन होगा, राइट। तो आप क्या देख रहे हो, महँगाई बढ़ने पर बेरोजगारी कम होगी, क्यों? क्योंकि जॉब्स क्रिएट होंगी। तो हमने phillips_curve को समझ लिया। phillips_curve किसके बारे में संबंध बताता है, ग्राफ क्या कहता है, लॉजिक क्या है उसके पीछे का, इतना जानना हमारे लिए पर्याप्त होगा। दूसरा कर्व हम लोग समझते हैं। देखिए दूसरा कर्व क्या है, दूसरा कर्व हम लोग देख सकते हैं laffer_curve के बारे में।
laffer वक्र ये क्या कहता है? laffer वक्र जो संबंध बताता है वो टैक्स रेट यानी कर की दर और टैक्स रेवेन्यू यानी जो टैक्स कलेक्ट हुआ है, जिसे हम लोग कहते हैं कर राजस्व के बीच में संबंध बताता है। और ये कर्व क्या कहता है, देखो इसको हम लोग बना देते हैं इधर पे। मान लेते हैं ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट सी है। यहाँ पे हमने रखा है टैक्स रेट और इधर पे रखते हैं हम लोग टैक्स रेवेन्यू, ठीक है। एक्स अक्ष पे रखते हैं कर की दर और वाई अक्ष पे रखते हैं कर राजस्व। कर की दर और कर राजस्व का अर्थ होता है कितना टैक्स कलेक्ट हुआ है, है ना। अब समझना बेटा, समझो आप क्या देख रहे हो, जब कर की दर यहाँ पे मैं रख देता हूं चार परसेंट, छः परसेंट, आठ परसेंट, ठीक है। बताओ जब कर की दर चार परसेंट है तो टोटल कितना टैक्स कलेक्ट हो रहा है? 500 करोड़ रुपए, सारी वैल्यू रुपए में है, 500 करोड़ रुपए। तो सरकार को ये लगेगा यार कि जब चार परसेंट टैक्स पे 500 करोड़ का टैक्स कलेक्ट हो रहा है, टैक्स रेवेन्यू आ रहा है, तो क्यों ना थोड़ा और बढ़ाया जाए टैक्स रेट ताकि हमारा टैक्स रेवेन्यू और ज़्यादा बढ़ जाए। तो सरकार ने टैक्स रेट बढ़ा के कर दिया छः परसेंट, तो देखिए बढ़ भी गया। और अब टैक्स कितना कलेक्ट होने लगा, एक हज़ार करोड़। तो सरकार को मोटिवेशन ये आ सकता है कि जब चार से छः पे आए तो एक हज़ार करोड़ हो गया है, तो चलो और बढ़ा के देखते हैं। फिर जब टैक्स रेट आठ परसेंट कर दिया गया तो टैक्स रेवेन्यू घट के कितना आ गया, सौ करोड़, राइट। तो आप क्या देख रहे हो कि टैक्स रेवेन्यू बढ़ने के बजाय घटने लगा। उसका रीज़न क्या है कि जब एक सर्टेन लेवल से ज़्यादा टैक्स रेट हो जाएगा तो जो टैक्स पेयर्स है वो डिमोटिवेट हो जाएगा प्रोडक्शन करने से, राइट। वो ये सोचेगा कि अगर मेरी मेहनत का ज़्यादातर पैसा टैक्स के रूप में ही चला जाना है तो फिर मैं एक्स्ट्रा प्रोडक्शन किस लिए करूं, जितना इतना करो कि अपना आराम से जी लें और हमारा टैक्स में भी इतना चला जाए कि हम बर्बाद हो जाएं। तो टैक्स इवेजन शुरू हो सकता है, टैक्स की चोरी शुरू हो सकती है, लोग ज़्यादा प्रोडक्शन करने से डीमोटिवेट हो सकते हैं, राइट। तो होगा क्या, laffer_curve क्या कहता है एक सर्टेन टैक्स रेट पर ही टैक्स रेवेन्यू मैक्सिमम हो सकता है। अगर उससे ज़्यादा टैक्स रेट बढ़ाया गया तो टैक्स रेवेन्यू बढ़ने के बजाय घटने लगता है। तो laffer_curve कैसा बना है, देखो शेप देखो, इसका जो शेप है वो अपोजिट you है। तो कोई भी कर्व जहां पर पहले इंक्रीमेंट हो और बाद में वो डिक्रीज होने लगे तो उसका शेप हमेशा कैसा बनेगा, उल्टा यू बनेगा। ये हमने laffer_curve से देख लिया कि कर की दर बढ़ाने पे पहले तो टैक्स रेवेन्यू बढ़ता है और बाद में कम होने लगता है। ये जो कॉन्सेप्ट दिया था वो लैफर ने दिया था, इसीलिए इसे laffer_curve कहा जाता है। ये हमने laffer_curve के बारे में देख लिया। दूसरी चीज़ अब हम देख लें kujnets_curve। kujnets_curve क्या कहता है, kujnets_curve देखें, यहाँ पे हम लोग रखते हैं GDP per capita, GDP per capita, और यहाँ पे रखते हैं इनइक्वालिटी या असमानता, इनइक्वालिटी या विषमता कह दीजिए। ठीक है, अब क्या देख रहे हो, ये सर ये मान लेते हैं हंड्रेड करोड़, इसे मान लेते हैं फाइव हंड्रेड करोड़ और इसे मान लेते हैं टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड करोड़। ठीक है, यहाँ पर इनइक्वालिटी का लेवल मान लीजिए दो परसेंट, यहाँ पर है चार परसेंट, यहाँ पे है छः परसेंट। तो क्या आप देख रहे हो, जब जीडीपी पर कैपिटा, कोई देश अभी एडवांस नहीं है, एग्रेरियन economy है, तो वहाँ पे क्या रहेगा कि जैसे आप देखोगे कि पहले के ज़माने में कुछ लोगों के पास बिल्कुल खेत नहीं होते थे और कुछ लोगों के पास बहुत ज़्यादा खेत होते थे। जब हमारी economy बेसिकली एक कृषि मूलक अर्थव्यवस्था या एग्रेरियन economy थी तो कुछ लोगों के पास बहुत संसाधन थे और बहुत सारे लोग थे जिनके पास कोई संसाधन नहीं था। तो वहाँ पे आप क्या देखोगे कि जब economy एग्रेरियन होगी तो वहाँ पे विषमता क्या है, चार परसेंट है। लेकिन जैसे ही आप इंडस्ट्रियल फेज में जाएंगे और ज़्यादा आपकी जीडीपी बढ़ेगी, सेकेंडरी सेक्टर में आप जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग और कंस्ट्रक्शन होता है, अगर उस, उस एरिया में, उस डोमेन में जब आप इंटर करते हो तो वहाँ पे जो विषमता होती है वो और बढ़ जाती है। उसका रीज़न क्या होता है, जो अमीर होता है वो और अमीर हो जाता है और जो गरीब होता है वो और गरीब हो जाता है। तो जीडीपी पर कैपिटा बढ़ने के साथ इनइक्वालिटी का लेवल भी बढ़ता है। लेकिन जब economy एक सर्टेन लेवल को पार कर जाती है, हम लोग सेकेंडरी सेक्टर ऑफ economy से tertiary sector sectors of economy या सर्विस सेक्टर economy में इंटर कर जाते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि जो, जो इनइक्वालिटी होती है वो कम होने लगती है। तो ये जो kujnets_curve है यही कहता है कि जीडीपी पर कैपिटा बढ़ने के साथ जब आप एग्रेरियन से सेकेंडरी सेक्टर की ओर जाते हैं तो आपके यहाँ पर जीडीपी पर कैपिटा बढ़ेगी, लेकिन जो रिच थे वो और ज़्यादा रिच हो गए और जो पुअर थे वो और ज़्यादा पुअर हो जाएंगे। यानी इनिशियली जीडी पर जीडीपी पर कैपिटा बढ़ने के साथ इनइक्वालिटी बढ़ती है, लेकिन सर्टेन लेवल पर जब आप पहुँच जाते हैं, जब आप सर्विस सेक्टर economy में इंटर कर जाते हैं, आपके पास ग्रीन टेक्नोलॉजी आ जाती है, क्लीन टेक्नोलॉजी आती है, ई गवर्नेंस आ जाता है, टेक्नोलॉजी का ज़्यादा से ज़्यादा यूज होने लगता है, तो फिर क्या होता है, टेक्नोलॉजी आम आदमी को एम्पावर करती है। जैसे आप इंडिया में देख रहे हो कि इनइक्वालिटी कम करने में, लोगों को उनके अधिकार दिलाने में, चाहे आरटीआई हो, चाहे आपका ऑनलाइन एफआईआर हो, चाहे एम्बुलेंस को फ़ोन करना हो, टेक्नोलॉजी ने लोगों के जीवन को बहुत सुगम बना दिया है। सरकारों ने जो किया वो किया ही, सबसे बड़ा रोल इसमें टेक्नोलॉजी का है। तो जब हम सर्विस सेक्टर में इंटर करेंगे तो जाहिर सी बात है जीडीपी पर कैपिटा बढ़ने के साथ विषमता भी कम हो जाएगी। तो इसमें फिर से हमने देखो क्या देखा, पहले जीडीपी पर कैपिटा बढ़ने के साथ इनइक्वालिटी बढ़ती है लेकिन बाद में गिरने लगती है, राइट। तो इसका शेप भी कैसा बनेगा, उल्टा यू. ये हमने किसके बारे में देख लिया, kujnets_curve. अच्छा, एक और kujnets_curve है जो हमें पता होना चाहिए, ठीक है, वो देखो क्या कहता है वो kujnets_curve। यहां पर वही चीज जीडीपी पर कैपिटा और यहां पे आपको रखना है इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन, इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन, पर्यावरण का ह्रास या क्षरण, ठीक है। तो आप क्या देखोगे, सेम कॉन्सेप्ट, ये मान लीजिए वैल्यू है 1000 करोड़, ये है 2000 करोड़ और ये है 5000 करोड़, ठीक है। यहाँ पर इन्वायरमेंट का डिग्रेडेशन है मान लीजिए 4%, यहाँ पर है 6% और यहाँ पर है 8%। तो आप क्या देख रहे हो, जब जीडीपी पर कैपिटा इनिशियली बढ़ती है, राइट, हमारे पास ग्रीन टेक्नोलॉजी नहीं होती है, क्लीन टेक्नोलॉजी नहीं होती है, तो बहुत ज़्यादा हम फॉसिल फ्यूल्स का यूज करते हैं, राइट। उसकी वजह से क्या होता है कि जब आप एग्रेरियन economy से सेकेंडरी economy या इंडस्ट्रियल economy में इंटर करते हैं तो बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है। उस पॉल्यूशन की वजह से क्या हो जाता है, हमारा इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन बढ़ता है। तो प्राइमरी से जब आप सेकेंडरी सेक्टर ऑफ economy की ओर जाएंगे, वहाँ पर पॉल्यूशन, हमारे पास अच्छी टेक्नोलॉजी ना होने के कारण, फॉसिल फ्यूल्स ज़्यादा यूज होने के कारण हमारे यहाँ पॉल्यूशन बढ़ता है और पॉल्यूशन बढ़ने की वजह से पर्यावरण का नुकसान होता है, इसलिए इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन बढ़ेगा। लेकिन जब आप फिर से सेकेंडरी से टर्सरी सेक्टर्स ऑफ economy की ओर जाएंगे तो जो सेवा क्षेत्र होता है वहाँ पे काम करने का, प्रोडक्शन का तरीका ही ऐसा होता है कि वहाँ पे पॉल्यूशन कम से कम होगा। तो चूंकि इंडिया भी एक सर्विस सेक्टर economy में इंटर कर चुका है तो हमारे यहाँ भी इन्वायरमेंट का डिग्रेडेशन आने वाले समय में और कम होना है। तो हमें इन शॉर्ट अगर समझना है kujnets_curve तो ये क्या कहता है कि इनिशियली जीडीपी पर कैपिटा बढ़ने के साथ इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन बढ़ता है, लेकिन जब economy सर्विस सेक्टर में इंटर कर जाती है तो इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन कम होने लगता है। तो kujnets_curve दो हैं, हमें ध्यान रखना है। एक जीडीपी पर कैपिटा और इनइक्वालिटी के बारे में बताता है, राइट। तो देखें GDP per capita is inversely proportional to inequality, यहां से हमको ये कॉन्सेप्ट मिला और यहां से हमें कॉन्सेप्ट क्या मिला कि GDP per capita is Inversely proportional to environment degradation. और दोनों या तीनों ही जगह आपने क्या देखा है कि जो कर्व बन रहा है वो अपोजिट you बन रहा है। तो हमेशा ध्यान रखना है, कभी भी कोई ऐसी थ्योरी है कि जहां पे पहले वैल्यू बढ़े फिर गिरने लगे तो उसका शेप कैसा बनेगा, अपोजिट you बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट कर्व देखते हैं। यहाँ पर एक चीज़ हम लोग और देख सकते हैं, एक कर्व है जो इंपॉर्टेंट है, that is J curve. J curve देखो क्या होता है, ये किसके बारे में बात करता है, ये बात करता है devaluation of currency and export, मुद्रा का अवमूल्यन, मुद्रा का अवमूल्यन और निर्यात, निर्यात मतलब बेचना। ठीक है, तो होता क्या है, कोई कंट्री अपने एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए अपने करेंसी की वैल्यू को जब खुद ही डाउन कर दे, उसे हम लोग हम लोग कहते हैं डिवैल्यूएशन। तो कभी ये क्वेश्चन पूछा जाए कि डिवैल्यूएशन किस पर्पज से किया जाता है, तो डिवैल्यूएशन करने का पर्पज होता है कि अपने निर्यात को क्या किया जा सके, बढ़ावा दिया जा सके। ऐसा क्यों होगा कि करेंसी की वैल्यू को डाउन करने से निर्यात बढ़ जाएगा? इसका रीज़न ये होता है कि आपका जो प्रोडक्ट होता है उसका प्राइस कम हो जाता है। उदाहरण के तौर पे देखें, मान लें आपका सामान पहले चार सौ बीस रुपये का था और अभी भी वो सामान चार सौ बीस रुपये का है। पहले क्या होता था कि एक डॉलर बराबर साठ रुपये होता था और अभी एक डॉलर बराबर सत्तर रुपये हो गया है। यानी डॉलर वही है, एक डॉलर लेने के लिए पहले साठ रुपये देने पड़ते थे, अब एक डॉलर लेने के लिए सत्तर रुपये देने पड़ेंगे। यानी डॉलर तो अपनी जगह है, हमें ज़्यादा कीमत अदा करनी पड़ रही है। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे करेंसी की वैल्यू डाउन हो गई है। तो यहाँ पर देखें, अगर किसी इंडिया इंडियन को अपना सामान किसी अमेरिकन को बेचना है और उसकी कीमत भारत में उसने चार सौ बीस रुपये रखी है, तो पहले वाले एक्सचेंज रेट के अकॉर्डिंग बताओ साठ रुपये बराबर एक डॉलर, तो चार सौ बीस रुपये बराबर कितने डॉलर हो गए, सात डॉलर। तो पहले उसे सात डॉलर पे करना पड़ रहा था। अभी क्या हुआ, हमने अपनी करेंसी की वैल्यू डाउन कर दी, तो अभी एक डॉलर बराबर कितना है, सत्तर रुपया। सामान अभी भी कितने का है, चार सौ बीस रुपये का है, तो अभी उसको कितना पे करना पड़ेगा, उसे पे करना पड़ेगा छः डॉलर। तो देखो पहले किसी अमेरिकन को इंडिया का कोई सामान लेने के लिए जिसकी कीमत चार सौ बीस रुपये है, पहले उसे सेवन डॉलर पे करना पड़ता था, अभी कितना पे करना पड़ रहा है? सिक्स डॉलर पे करना पड़ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, उसके लिए सामान खरीदना सस्ता हो गया है और सस्ता सामान बिकता है आसानी से। तो जाहिर सी बात है कि जब हम अपने करेंसी का डिवैल्यूएशन करेंगे तो एक्चुअली जो हमारा एक्सपोर्ट होता है वो चीप हो जाता है। हमारा जो एक्सपोर्ट होता है वो क्या हो जाता है? चीप हो जाता है। और चीप होने की वजह से वो क्या होता है, उसका एक्सपोर्ट हमारा बढ़ जाता है, ठीक है, कि वो इंक्रीज कर जाता है। अब जे कर्व क्या कहता है? जे कर्व ये कहता है कि अगर आपने एक्सपोर्ट बढ़ाने के पर्पज से अपनी करेंसी को डिवैल्यूएट किया है तो जरूरी नहीं है कि तुरंत ही एक्सपोर्ट बढ़ जाए, उसका जो सडन इंपैक्ट होगा वो तो अपोजिट होगा, यानी तुरंत तो तुरंत तो आपका एक्सपोर्ट डिक्लाइन करेगा, लेकिन एक सर्टेन टाइम के बाद वो राइज करने लगता है। तो इसी को हम लोग जे कर्व कहते हैं। जे कर्व क्या कहता है कि जब कोई कंट्री अपने करेंसी का डिवैल्यूएशन करती है तो पहले उसका एक्सपोर्ट डाउन होता है और बाद में जाके बढ़ना शुरू होता है। इसे हम लोग जे कर्व से एक्सप्रेस करते हैं और डिवैल्यूएशन ज़्यादातर चाइना करता है, इसलिए चर्चा में रहता है। किस लिए किया जाता है? निर्यात बढ़ाने के लिए। कैसे टेक्निकली हमारा डिवैल्यूएशन करने के बाद एक्सपोर्ट बढ़ सकता है वो मैंने बता दिया कि जो विदेशी व्यक्ति होगा उसको इंडियन सामान खरीदना सस्ता हो जाएगा। अच्छा, इसका एक इंपैक्ट और होगा, एक्सपोर्ट तो हमारा चीप हुआ है लेकिन हमारा इंपोर्ट क्या हो जाएगा, इंपोर्ट अब हमारा कॉस्टली हो जाएगा, है कि नहीं? इंपोर्ट कैसे कॉस्टली होगा? देखो, मान लो कोई अमेरिकन है, उसे इंडियन को, इंडिया का, इंडिया के किसी व्यक्ति को कोई सामान बेचना है, बेचना है, इसका प्राइस छः डॉलर उसने रखा, तो पहले एक डॉलर बराबर कितना था? साठ रुपये, तो किसी भारतीय को उसके लिए पे करना पड़ रहा है तीन सौ साठ रुपये। लेकिन बाद में एक डॉलर बराबर कितना हो गया? सत्तर रुपये, तो अभी कितना पे करना पड़ेगा? चार सौ बीस रुपया। तो आप क्या देख रहे हो कि इंपोर्ट हमारा क्या हो जाएगा? इंपोर्ट कॉस्टली हो जाएगा। और जब कोई चीज़ महँगी होती है तो हम उसे कम खरीदते हैं, यानी जब डिवैल्यूएशन होगा तो एक्सपोर्ट हमारा चीप होने की वजह से क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, और इंपोर्ट हमारा कॉस्टली होने की वजह से क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। यानी डिवैल्यूएशन से दो हमारे ऑब्जेक्टिव पूरे हो सकते हैं। कौन से? एक्सपोर्ट हमारा बढ़ जाए और इंपोर्ट हमारा कम हो जाए, ये इसके पीछे का ऑब्जेक्टिव होता है, राइट। और होगा क्या कि जब हमारा सामान ज़्यादा से ज़्यादा बिकेगा तो हमें हमारे देश में जो यूएस डॉलर है या दूसरे जो फॉरेन करेंसी हैं वो ज़्यादा आ जाएंगी, तो वो हमारे फॉरेक्स रिजर्व जब बड़ा हो जाएगा तो कोई अगर हमारी economy के ऊपर शॉक आता है, राइट, तो उस शॉक को हम एब्जॉर्ब कर सकते हैं। जैसे अभी रशिया के साथ में क्या दिक्कत है कि यूएस डॉलर उसके पास अब बच नहीं रहा है, तो अब उसको दिक्कत होगी खरीदारी करने में, राइट। या फिर वो क्या करे, उन कंट्रीज़ के करेंसी रख के जो वर्ल्ड ट्रेड में बहुत ज़्यादा हिस्सा रखते हैं। तो अभी आने वाला जो समय होगा उसमें युआन का डोमिनेंस, यानी जो चीन की करेंसी है रेनमिनबी या युआन, उसका बढ़ना है, क्योंकि वर्ल्ड ट्रेड में चाइना का हिस्सा बढ़ रहा है। तो अगर आपको कोई भी सामान खरीदना है तो चाइनीज़ करेंसी में वो ईजिली एक्सेप्ट हो जाएगा, राइट। तो इतना हमने देख लिया कि जे कर्व क्या होता है। दूसरा एक टर्म हमें और पता होना चाहिए, that is V shape recovery. देखो V shape recovery last economic survey में बहुत चर्चा में रहा। v-shape recovery क्या है? आप क्या देख रहे हो कि कोई जो ग्रोथ है वो पहले बहुत तेज़ी से डिक्लाइन करी और बाद में बहुत तेज़ी से राइज हो। तो जब कोई भी कंट्री या कोई भी economy का ग्रोथ रेट बहुत तेज़ी से डिक्लाइन करे और राइज भी बहुत तेज़ हो, तो उस रिकवरी को ही क्या बोलते हैं, v-shape recovery. जैसे कि हमारा 2019-20 का इकोनॉमिक सर्वे बोला था कि हमारे कंट्री ने v-shape recovery गेन की थी। कोरोना की वजह से हमारी जो ग्रोथ रेट थी आपको पता होगा माइनस सिक्स पॉइंट एट पहुंच गई थी, राइट। लेकिन फिर हम लोग माइनस सिक्स पॉइंट एट से पहुंच गए थे टेन पॉइंट फाइव पे, तो माइनस लगभग सात से माइनस दस में, सॉरी प्लस दस में पहुंचना लगभग सत्रह परसेंट का इंक्रीमेंट, राइट। तो इस रिकवरी को क्या बोलते हैं, v-shape recovery. एक और रिकवरी है जिसे हम लोग बोलते हैं के शेप रिकवरी। ये क्या है, के शेप रिकवरी? देखो आप क्या देख रहे हो इसमें, हमारे economy में कुछ सेक्टर्स ऐसे होंगे जहां पे राइज होगा, वो इंप्रूव कर रहे होंगे, और कुछ सेक्टर ऐसे होंगे जो डिक्लाइन कर रहे होंगे। तो जब economy के कुछ सेक्टर राइज करें और कुछ डिक्लाइन करें तो उसे हम लोग बोलते हैं के शेप रिकवरी। तो मेरी समझ से जो इंपॉर्टेंट कर्व्स हैं जहां से क्वेश्चन आते हैं और उनसे एसोसिएटेड जो कॉन्सेप्ट है वो मैंने आपको बता दिया, राइट। I hope ये आपके, अ, काफ़ी समझ में आया होगा, राइट। तो अभी आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे बात करेंगे किसी टॉपिक के साथ में। अभी ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग ज़रूरी थी, I think हो गई होगी। अगर ये पसंद आए तो आप प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और वंस अगेन आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.